एक क्वेश्चन हम लोग करते हैं ये स्प्रिंग वाले पर। मान लो कि ये स्प्रिंग है और किसी पर्सन ने इसको पुश किया, इसका सपोज स्प्रिंग कांस्टेंट है forty newton per metre something, और एक पर्सन ने इसे कंप्रेस किया, कितना से किया, फोर सी एम से। तो ये पूछ रहा है कि work done by done by spring on the pushing person या ऑन the person, जो एजेंट अप्लाई कर रहा है उसकी बात कर रहे हैं। तो अगर ये फोर सी एम से कंप्रेस किया है तो हमने देखा था कि स्प्रिंग द्वारा क्या वर्क होगा। तो यहाँ से अगर फोर्स से हुआ है तो इसमें कितना एनर्जी स्टोर हो रहा होगा, तो आप यहाँ सिंपल बोल सकते हो कि जो एनर्जी स्टोर हो रहा होगा वो हाफ के एक्स स्क्वायर हो रहा होगा। ठीक है, अब यहाँ से अगर प्रेस ऐसे किया तो फोर्स ऐसे कुछ लग रहा होगा, प्रेस किया तो फोर्स ऐसे लग रहा होगा और डिस्प्लेसमेंट ऐसे हो रहा है। तो ये ये इस पर पर्सन फोर्स लगाया तो कंप्रेस किया, तो ये भी फोर्स लगा रहा होगा पर्सन पर, लेकिन डिस्प्लेसमेंट इधर की तरफ हो रहा है, फोर्स उधर की तरफ है। अब मैग्नीट्यूड ऑफ वर्क डन ये है, हमने निकाला था ना कि वर्क डन क्या होता है, एक्सपेंशन हो या कंप्रेशन की बात, तो वर्क डन हमारा इतना है, तो magnitude of work done, magnitude of work done, चाहे पर्सन कर रहा हो उतना ही वर्क डन तो ये भी कर रहा होगा, तो magnitude of work done half K forty four C M यानी कि हंड्रेड। अब ये two twenty into four into four upon hundred into hundred, sixteen by five hundred जो भी जूल वर्क हो रहा होगा, ये मैग्नीट्यूड है, लेकिन यहाँ डायरेक्शन अपोजिट है, तो वर्क डन बाय जो स्प्रिंग है on the person minus sixteen by five hundred joule. बात समझ में आया? अगर ये इलोंगेट कर रहा था तो हम लोग वर्क डन देखा था minus K x square, magnitude क्या था के एक्स स्क्वायर, वर्क डन तो इतना ही होना है, माइनस प्लस वो तो डायरेक्शन के ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर पर्सन ने पुश किया, फोर सी एम ऐसे आया, तो फोर्स कैसे लग रहा होगा इस डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट कर रहा है इस डायरेक्शन में, वर्क डन कितना हो रहा होगा इतना, तो ये पर्सन पर कितना वर्क कर रहा होगा इतना, minus of this. Okay, note करो आप इसको। एक क्वेश्चन और करते हैं <clears throat> कि ये ग्राउंड है, यहाँ से एक बॉल है और आपने इसको ट्वेंटी मीटर पर सेकंड से थ्रो किया, एक सर्टन पॉइंट आने के बाद क्या होगा, रेस्ट में आ जाएगा, तो कितना हाइट कवर किया होगा।
तो ये जो हाइट कवर किया होगा उसमें क्या हो रहा होगा, ग्रेविटी वर्क कर रहा होगा, और ये जो यहाँ से थ्रो किया होगा वो क्या था, काइनेटिक एनर्जी। तो ग्रेविटी वर्क कर रहा होगा काइनेटिक एनर्जी के अगेंस्ट में, वर्क करते करते एक सर्टेन पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी खत्म हो गया होगा, तो किसी फॉर्म में एनर्जी आ गया होगा, उसको potential energy बोलते हैं। लेकिन ठीक है, और जो भी हो हमें पता है कि वो वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, कौन उसके अगेंस्ट वर्क कर रहा है, वो कर रहा है हमारा ग्रेविटी। तो हमारा ग्रेविटी वर्क कर रहा है, एम एम जी फोर्स लग रहा है, तो वर्क कितना कर रहा होगा, work by gravity minus m g h. और हमारा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या है, ये फाइनल माइनस नहीं है, तो फाइनल हमारा जीरो है, यहाँ पर हाफ एम we square है, तो ऐसा कर सकते हैं कि minus m g h work done by gravity equal to final minus initial kinetic energy, कोई दिक्कत नहीं। Minus minus this plus m m cancel, g को टेन ले लेते हैं, एच हमें निकालना है कि किस हाइट तक गया हो, तो क्या हो जाएगा हाफ we क्या है twenty into twenty, ten two two two, h बराबर ट्वेंटी, यानी ट्वेंटी मीटर ये ऊपर मूव किया होगा, इंस्टेंटेनियस जब रेस्ट में होगा। और ऐसे भी आप निकाल सकते हो कि <clears throat> निकालते हो ना, क्या आप है v square equal u square plus two s, देखो v square equal to u square plus two a s, v क्या है जीरो, you क्या है ट्वेंटी, टू ए क्या है minus g ten, s s यहाँ से निकालते थे ना twenty into twenty upon two into ten, यहाँ से भी ट्वेंटी मीटर। तो हम लोग एनर्जी को जो लगाए, <clears throat> जो हमने पढ़ा था कि वर्क डन क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाता है, काइनेटिक एनर्जी जो उसके अगेंस्ट कोई वर्क कर रहा है उसमें वो स्टोर हो जाता है। तो देखो दोनों से हमारे सेम ही चीज़ आ रहा है। ओके।